उद्धव के हिंदुत्व पर फडणवीस ने उठाए सवाल। उद्धव के पीएम पर दिए बयान से bjp नाराज। उद्धव बताएं, क्या सोनिया राहुल ने कभी बाला साहेब को दी श्रद्धांजलि? सावरकर के अपमान पर अब तक क्यों चुप बैठे थे उद्धव? uddhav thackeray के खिलाफ अब महाराष्ट्र में bjp ने भी मोर्चा खोल दिया है। अभी तक devendra fadnavis uddhav thackeray पर निशाना साधने से बचते दिख रहे थे। वो congress और एनसीपी को ही घेर रहे थे। उद्धव को लगातार अपना दोस्त बता रहे थे। उद्धव के साथ उनके कई फोटो वायरल भी हो रहे हैं। uddhav thackeray भी पीएम की जगह गृह मंत्री अमित शाह को अपने निशाने पर लिए हुए थे। दावे तो यहाँ तक हो रहे थे कि देर सवेर uddhav thackeray एनडीए में लौट आएंगे, लेकिन छत्रपति संभाजी नगर में हुई महाविकास अघाड़ी गठबंधन की रैली में uddhav thackeray ने सीधे सीधे pmmodi पर ही निशाना साध दिया। पीएम की डिग्री पर भी सवाल उठा दिए। केंद्र की एनडीए सरकार को घेर लिया। उद्धव के भाषण में pmmodi केंद्र में रहे। इसके बाद अब devendra fadnavis ने उद्धव को जवाब दिया है। महाराष्ट्र में एनडीए के दल bjp और shiv sena savarakar गौरव यात्रा निकाल रही है और इस यात्रा के दौरान डिप्टी सीएम devendra fadnavis ने कहा कि उद्धव जिसके साथ चाहे गठबंधन कर सकते हैं, असली shiv sena हमारे साथ है और हम बाला साहेब की विरासत को आगे ले जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि उद्धव के congress के साथ गठबंधन पर सवाल उठाया और bjp नेता ने कहा कि mva में जाने के बाद uddhav thackeray राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं, लेकिन क्या सोनिया गांधी या rahul gandhi ने कभी बाला साहेब ठाकरे को श्रद्धांजलि दी या सम्मान दिखाने के लिए एक बार ट्वीट भी किया? फडणवीस ने उद्धव पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब uddhav thackeray महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे तब congress ने अपने मुखपत्र में veer savarkar का चरित्र हनन किया था, लेकिन उस समय uddhav thackeray इसके खिलाफ कुछ नहीं कह सके क्योंकि उस समय उन्हें सावरकर से ज्यादा मुख्यमंत्री की कुर्सी प्यारी थी। अब वे कहते हैं कि rahul gandhi के बयान के खिलाफ हैं, लेकिन आप rahul gandhi के उस बयान के खिलाफ क्या करेंगे? फडणवीस ने rahul gandhi से पूछा, आपने कहा कि veer savarkar ने माफी मांगी और अंग्रेजों को पत्र लिखा, लेकिन पूरी तरह से यह गलत है। सावरकर ने एक पत्र इसलिए लिखा क्योंकि उन्हें पता था कि अंग्रेज उन्हें रिहा नहीं करेंगे, तो उन्होंने लिखा मुझे रिहा मत करो, बल्कि अन्य कैदियों को रिहा करो जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ कुछ नहीं किया। फडणवीस ने यहाँ तक कहा कि महात्मा गांधी ने सावरकर के रिश्तेदारों को पत्र लिखा जो उनके साथ कई वर्षों तक जेल में भी रहे और कहा दूसरे कैदियों को रिहा कर दिया गया। फिर उन्होंने सावरकर से कहा कि वह अंग्रेजों से भी कहें कि आपने उन्हें रिहा किया तो मुझे भी रिहा करें। साफ है कि सावरकर के मामले में अब भले ही congress ने कुछ भी बोलने से मना कर दिया हो, लेकिन अब तक congress और rahul gandhi ने सावरकर को लेकर जो सख्त टिप्पणियां की हैं उनके सहारे फडणवीस uddhav thackeray को घेरने में जुटे हुए हैं।
फडणवीस के तेवरों से साफ है कि उन्होंने सीधे उद्धव को ही निशाने पर ले लिया है, जबकि इससे पहले bjp को इस बात का डर लग रहा था कि उद्धव पर निशाना साधने से कहीं जनता की सहानुभूति उद्धव को ना मिल जाए। लेकिन जब uddhav thackeray ने सीधे पीएम मोदी को निशाने पर ले लिया तो फिर फडणवीस के निशाने पर भी uddhav thackeray आ गए। वैसे फडणवीस ने जब उद्धव को अपने निशाने पर लिया तो उन्होंने संजय राउत पर टिप्पणी करने से मना कर दिया। फडणवीस ने कहा कि अगर आप सूरज पर थूकने की कोशिश करेंगे तो ये आपके चेहरे पर वापस आ जाएगा। पीएम मोदी पर टिप्पणी करना सूरज पर थूकने जैसा है। राउत क्या कहते हैं, हमें इसकी परवाह नहीं है। दरअसल अभी तक bjp ये मानकर चल रही है कि uddhav thackeray को एनडीए छोड़कर mva में जाने के लिए संजय राउत ने ही तैयार किया था। संजय राउत को shiv sena में शरद पवार का खास व्यक्ति माना जाता है और फडणवीस ने साफ कर दिया था कि जब तक uddhav thackeray के साथ संजय राउत हैं तब तक उद्धव खुलकर फैसला नहीं कर पाएंगे।